Hello everyone, good morning and welcome back to my new video. तो जी सबसे पहले तो आप सभी को मेरी तरफ से करवाचौथ की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो सुबह का वक्त हो गया है और मैं बस नहा धो के रेडी हूँ, क्योंकि मैं अभी जा रही हूँ पूजा करने के लिए। मैंने चौकी वगैरह अभी तक कुछ भी नहीं लगाई है, अभी तक बस घर की जो है साफ़ सफाई हो रही थी और क्लीनिंग वगैरह करने के बाद फिर नहा धो के मैं रेडी हो चुकी हूँ। और आज मैंने पहना है ये रेड कलर का सूट। देखिए मैं आपको अच्छे से दिखा देती हूँ। देखिए ये सूट मैंने डाला है और ये जो सूट है ना ये मेरे ही कलेक्शन का है, वंशिका फैशन हब से जो है आ, मैंने इस बार ये वाला सूट बनवाया है डार्क रेड कलर का। मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है सच में। तो ये तो हो गई सूट की बात। और मैंने लगाई थी मेहंदी, तो देखो मेरी मेहंदी कैसी रची है। और सबसे बड़ी बात पता है क्या है कि मुझे एलर्जी भी नहीं हुई, तो मैं मुझे इतनी ज़्यादा खुशी हो रही है ना, मैं सच बताऊँ। वैसे तो मैंने लगाने से पहले पैच टेस्ट कर लिया था, हालांकि मुझे पता था कि होगा कुछ नहीं, क्योंकि मैंने इसमें जितनी भी चीज़ें मिलाई थी ना वो सब मतलब घर की चीज़ें थी, बिल्कुल केमिकल फ्री मेहंदी मैंने अपने लिए बनाई थी। और मैंने ना इसको रात को ही निकाल दिया था, मतलब आठ नौ घंटे ये रही होगी, उसके बाद मैंने इसको निकाल के और इसमें ऑयल लगा लिया था। और अब जो कलर आया है आप देख सकते हैं, तो मैं तो भाई सेटिस्फाई हूँ इतने कलर से भी, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। वरना हर बार ऐसा होता था कि मतलब मेहंदी मैं लगाती थी बट वो ऑरेंज ऑरेंज सा कलर आता था। और मैंने रेड कलर की चूड़ी पहनी है फ़िलहाल प्लेन। तो बस ये है मेरा आज का लुक। और बाकी रेडी तो मैं बाद में होंगी, बच्चे अभी सो रहे हैं, पतिदेव जो है अपना नहा धो रहे हैं, और तब तक मैं जो है पूजा की तैयारी कर लेती हूँ। तो चलिए फटाफट से पूजा की तैयारी करते हैं, उसके बाद आप लोगों से मिलती हूँ।
वो जा तो रही थी मैं पूजा करने के लिए, लेकिन उससे पहले मैंने सोचा क्यों ना मैं इन सब के लिए जो है नाश्ता बना देती हूँ, क्योंकि फिर ये होता है ना कि नाश्ता बना रहेगा तो मेरी पूजा जो है ना वो तसल्ली से होगी। वैसे तो वंशिका के पापा ने बोला था कि आज का पूरा दिन रेस्ट करना, लेकिन ये था कि चलो मैं सुबह का नाश्ता तो एटलीस्ट बना ही देती हूँ, क्योंकि होता ही है ना हस्बैंड लोग कितना भी कर ले लेकिन फिर भी एक जो अपने हाथ से चीज़ें होती हैं वो नहीं हो पाती हैं। और बहुत जगह मैंने सुना है कि करवाचौथ के दिन बोलते हैं कि सब्ज़ी नहीं कट करते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें, लेकिन देखिए करना ही पड़ता है। आप कितना कोशिश कर लो लेकिन कुछ चीज़ें घर की ऐसी हैं जो आपको ही करनी पड़ेंगी। तो आ, मैं जो है ना यहाँ पर इनके लिए बना रही हूँ पोहा। तो मैंने प्याज कट कर लिए थे, थोड़ा सा कड़ी पत्ता, और इन्होंने बोला जितनी सब्ज़ी है ना फ्रिज में बची हुई वो सारी पोहे में डाल देना। तो यहाँ पर ये थोड़ी सी सब्जियाँ सांभर वाली बची हुई थी जो मैंने सांभर के लिए मंगाई थी ना, वो डाल दी है। और थोड़े से स्प्राउट्स भी मैंने जो है इनके लिए ऐड कर दिए हैं। तो यही है कि पोहा काफ़ी हेल्दी बन जाता है इस तरीके से, आप सारी चीज़ें उसमें ऐड कर दो। और फिर मैंने इसमें हल्का सा नमक ऐड किया है, अच्छे से इसको करेंगे मिक्स। और इसको मैंने ढक दिया था फिर थोड़ी देर के लिए, मतलब वही दो तीन मिनट के लिए।
और यहाँ पर मैंने इसमें बाकी के जो मसाले होते हैं ना, मिर्ची हल्दी, ये भी ऐड कर दी थी। और अच्छे से मिक्स करने के बाद और बस इसको ढक के रखने के बाद जैसे ही सब्ज़ी पक जाएगी, इसमें ऐड कर देंगे पोहा। और इस तरीके का वेजिटेबल वाला पोहा वंशिका के पापा को बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत ही ज़्यादा। और मैं सच बताऊँ, मैं अपनी मेहंदी देख देख के इस दिन इतनी ज़्यादा खुश हो रही थी ना कि मैं मतलब मेरे ना खुशी का ठिकाना ही नहीं था। क्या होता है ना कि जब आप एक्सपेक्ट नहीं करते हो किसी चीज़ को और वो हो जाती है ना तो और भी अच्छा लगता है। तो बस इधर देखिए, अब मैंने जो है पहले इनके लिए पोहा बनाया और बच्चों के लिए मैं रोटियां बनाऊंगी। तो इससे एक दिन पहले नाइट में वंशिका के पापा ने दोनों बच्चों के लिए शाही पनीर बनाया था। तो पनीर जो है ना वो उन लोग दोनों के लिए रखा हुआ ही था। तो बस अभी बच्चों के लिए मैं रोटी बना दूंगी तो बच्चे शाही पनीर और रोटी खा लेंगे और ये जो है पोहे का नाश्ता कर लेंगे। फिर दोपहर का तो डिसाइड था ही कि दोपहर में भी वंशिका के पापा ने ही खाना बनाना है और नाइट में भी जो है उन्होंने ही खाना बनाना है। हालांकि नाइट का मैंने उनके लिए मजाक किया था, लेकिन करवाचौथ वाले दिन कुछ ऐसा हुआ कि मेरी तो हिम्मत ही नहीं हुई कि मैं खाना बनाऊं, आगे आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो यहाँ देखिए मैंने जल्दी से जो है बच्चों के लिए आटा गूंदा, उसके बाद मैंने फटाफट से रोटियां बनाई और मैं लाइव भी आई थी इस दिन, तो थोड़ा सा मेरे पास टाइम था तो मैं थोड़ी देर के लिए लाइव आई थी। और ये सूट कैसा लग रहा है मुझे बताना, सबको लाइव में तो ये वाला सूट बहुत पसंद आया। और पता है रेड कलर, इतना डार्क रेड मैंने, मैं बहुत कम पहनती हूँ, मोस्टली मेरे पास ना मैरून कलर है और ये रेड कलर देख के मुझे लग रहा था कि नहीं मुझे एक दो रेड कलर का जो है ना ड्रेस और बनाना चाहिए, मतलब सूट और बनाना चाहिए। मुझे भी अच्छा लग रहा था रेड कलर ना, रेड कलर से एक अलग ही रौनक आ जाती है चेहरे पे, एक अलग सा ही ग्लो आ जाता है। तो देखिए इधर मैंने जल्दी से दोनों बच्चों के लिए पहले जो है रोटियां बनाई, उसके बाद मैं आ गई हूँ मंदिर में क्योंकि अब मुझे लगानी है चौकी। ये सारी चीज़ें जो है तसल्ली से ही होती हैं। अब देखो कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं है, अब मैं आराम से जो है अपनी पूजा कर सकती हूँ। तो दोपहर में ज़्यादा पूजा तो नहीं होती, बस ये है कि चौकी लगानी होती है, फिर कथा का जो टाइम है वो बाद में होता है। और इसी व्लॉग में, पूरे व्लॉग में जो है करवाचौथ तक का जो मतलब नाइट तक का वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बहुत इधर जो है मैं पूजा की तैयारी कर रही थी और वंशिका के पापा को मैंने भेज दिया था फ्रूट्स लेने के लिए। और यहाँ तक भी पता है क्या हो रहा था कि ना मेरा सामान ही आधा अधूरा था। मुझे मैं पूजा कर रही थी तब मुझे याद आ रहा था कि ये भी नहीं है वो भी नहीं है। तो होता है ना ऐन मौके तक भी आपकी काफ़ी सारी चीज़ें जो है ना वो मिसिंग रहती है। अब हुआ ये कि जो श्रृंगार का सामान था, जो बायना होता है जो देते हैं, तो वो जो है ना उसमें कुछ चीज़ें नहीं थी। तो बाकी की चीज़ें तो मेरे पास मतलब मैं ले आई थी, लेकिन और चीज़ें नहीं थी जो मेन होता है। तो बस ये है कि अभी ब्लिंकिट का बड़ा सहारा है कि उसमें सारी चीज़ें अवेलेबल होती है। करवाचौथ होगा तो उससे रिलेटेड जितने भी आइटम होते हैं वो होंगे, नवरात्रों से रिलेटेड और दस मिनट में जो है डिलीवर हो जाता है। तो मैंने जल्दी से जो है उसी से ही ऑर्डर कर लिया था। हालाँकि कॉस्टली तो देखो पड़ता है, लेकिन ये है कि इमरजेंसी में ब्लिंकिट का सहारा रहता है। इनफैक्ट करवा चौथ के दिन तो वो चार बजे सरगी भी पहुँचा रहे थे। तो यहाँ देखिए मैंने जो है चौकी तैयार कर ली है और सारी चीज़ें जो है रख ली है। श्रृंगार का सामान, कपड़े जो भी देते हैं वो सब मैंने रख लिया है और अब मैं दिया बत्ती कर लूँगी। बाकी कथा जो है मुझे वंशिका सुनाती है हर बार, क्योंकि इस बार भी जो है लाइव में क्वेश्चन आ रहे थे कि दीदी आप करवा चौथ की जो कथा है ना वो अकेले क्यों पढ़ते हो? तो मैंने ना स्टार्टिंग से ही अकेले करी है, पहले से ही। तो अब मुझे ना वही हैबिट हो गई है तो मैं जो है अकेले ही पढ़ लेती हूँ। एक बार ना बहुत पहले मुझे ना जैसे मेरे को किसी फ्रेंड के साथ पढ़नी थी और उनके चक्कर में मुझे बहुत ज़्यादा लेट हो गया था, साढ़े छः सात बज गए थे तो बस तब से फिर मैं अकेले ही कर लेती हूँ, क्योंकि जो चीज़ें टाइम पे हो जाएँ वही ठीक रहता है। होता है ना कभी कभी भरोसे पे रहो तो फिर चीज़ें लेट हो जाती है इस वजह से। तो देखिए यहाँ पर जो है मैंने भगवान जी को पहले टीका लगाया, उनको फूल चढ़ाए, उसके बाद मैंने यहाँ पर दिया जला दिया है और बस जो दोपहर वाली पूजा होती है वो हो गई है।
तो भाई आज किचन में जो है ड्यूटी संभाली हुई है पतिदेव ने और खाना जो है ना वो बन चुका है। दाल चावल बन गए हैं और ये देखिए बढ़िया सा सैलेड भी कट गया है। धुल रहे हैं अभी?
दाल दिखा दो कैसे।
दाल देखेगा, वेदांश देखेगा वे दाल अभी कैसी बनी है। इसमें क्या है, पोहा? सुबह पोहा बनाया था इन लोगों के लिए भी बचा हुआ है। तो ये लोग करेंगे लंच। ये बैठ चुके हैं लंच करने के लिए। दो बज गए हैं।
इतनी देर में तो मम्मी दे भी देती।
नहीं बेटा, इतनी देर में कहाँ देती हूँ? तुम लोग आते ही ढाई बजे स्कूल से।
मैं कह रही हूँ अगर इतनी देर पापा लगा रहे इतनी देर में तो मम्मी
पापा को लगाने देना। दे दो इनको खाना फटाफट से। और उसके बाद ना तुम दोनों पानी की बोतलें सारी भर के फ्रिज में लगा देना, ठीक है? लोग तो करेंगे लंच और अब मैं जो है हो जाती हूँ रेडी कथा के लिए। तो दो बज गए हैं, तैयार होने में भी अभी एक डेढ़ घंटा तो लग ही जाएगा, क्योंकि खुद से तैयार होते ना तो धीरे धीरे तैयार होंगी। तो चलिए शुरू करते हैं और मैं ये कपड़े मैंने यहाँ पर निकाल लिए हैं, साड़ी पहन रही हूँ मैं आज। ये जो साड़ी है ना, ये भी मतलब <laughs> मेरे ही उससे, सारा कलेक्शन मेरे कलेक्शन से ही है मतलब सारा सूट भी, साड़ी भी, ये वाला सूट, ये साड़ी, सब कुछ। तो चलिए रेडी हो जाती हूँ पहले, उसके बाद आप लोगों से मिलती हूँ। तो चलिए जी मेकअप स्टार्ट करते हैं। तो बेस मेकअप मैं ऑलरेडी सुबह कर चुकी थी मतलब मुझे बहुत ज़्यादा फाउंडेशन वगैरह कुछ नहीं लगाना है, क्योंकि सुबह जब मैं मेकअप करी थी ना तो उससे पहले मैंने अपना मॉइस्चराइज़र सनस्क्रीन और हल्की सी पॉन्ड्स की जो बीबी क्रीम होती है वो लगा लिया था और साथ में मैंने फेस पाउडर भी लगा लिया था। तो अभी मुझे बहुत ज़्यादा कुछ डार्क नहीं करना है, मैं हल्का सा टचअप करूँगी इसी मेकअप के ऊपर और थोड़ा बहुत जो छूट गया है लाइनर वगैरह वो अप्लाई करूँगी। तो चलिए मेकअप जो है वो शुरू करते हैं।
जैसे कि मैंने आपको बताया कि सुबह जो मेकअप होता है, मेन जो बेस होता है वो मैं लगा चुकी थी। तो सबसे पहले आप मॉइस्चराइज़र लगाइए और सनस्क्रीन लगाइए, उसके बाद कोई भी फेस ऑयल लगा सकते हैं और फिर आप जो है पॉन्ड्स की बीबी क्रीम, ये सारी चीज़ें लगा सकते हैं। आप चाहो तो फाउंडेशन भी लगा सकते हो, लेकिन मैंने सिर्फ बीबी क्रीम लगाई थी। उसके बाद यहाँ पर देखिए मैंने ना थोड़ा सा फेस पाउडर और लगाया है, क्योंकि सुबह से किया हुआ था मेकअप, अभी थोड़ा सा टचअप करना था। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर देखिए अच्छे से फेस पाउडर लगाया है और ये वही फॉरएवर फिफ्टी टू वाला है, बहुत अच्छा है ये, एकदम से ग्लो आ जाता है। और आईब्रो जो है ना वो मैंने फिल की है, क्योंकि जैसे फेस पाउडर लगाया ना तो आईब्रो थोड़ा सा लाइट हो गई थी, तो हल्की सी आईब्रो फिल करी है, आई शेडो पैलेट लिया है और फिंगर से ही आई शेडो मैं लगाऊंगी। तो मेरी जो साड़ी है वो कुछ येलो कलर की है, तो इतना ज़्यादा डार्क मेकअप मैं नहीं कर रही हूँ, हल्का सा जो गोल्डन शेड होता है ना, ये फिंगर की हेल्प से ही अप्लाई कर रही थी। लेकिन उसके बाद फिर मैंने चेक किया तो मेरा जो आई शेडो ब्रश था ना वो भी मुझे मिल गया था। अच्छा, मुझे ना लिपस्टिक डार्क बहुत अच्छी लगती है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर जो आईज़ का जो मेकअप है वो थोड़ा सा लाइट ही रखा है। उसके बाद अपना लाइनर, काजल और मस्कारा ये तीनों मैंने लगा लिए हैं। लास्ट में बारी आती है जो ब्लशर होता है वो लगाने की, तो बस हल्का हल्का सा लगा लिया है, इसको भी बहुत ज़्यादा नहीं लगाया है, बहुत ज़्यादा ना अच्छा नहीं लगता, फिर वो बहुत ज़्यादा ही लाल से गाल लगते हैं। हल्का सा पिंक कलर का जो है मैंने ब्लशर लगाया था। और यहाँ पर मैं बिंदी ट्राई कर रही थी, तो सबसे पहले ना मैंने येलो बिंदी लगाई तो अच्छी लगी नहीं। अच्छा, बिंदी रेड, मजेंटा और मरून इसी टाइप की अच्छी लगती है ना डार्क बिंदी जब आप ऐसे मेकअप कर रहे हो। फिर मैंने मजेंटा बिंदी लगाई तो वो छोटी थी, फिर मैंने थोड़ी सी और बड़ी बिंदी ढूंढी तो फाइनली मुझे बड़ी बिंदी मिल गई। उसके बाद जो लिप शेड मैंने सुबह लगाया हुआ था उसके ऊपर ही मैंने ये मजेंटा कलर का लिप शेड लगा लिया था। तो फाइनली मेरा मेकअप डन है। अब हेयर स्टाइल में मुझे इतना ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो रहा था, पहले मैंने ये वाला हेयर स्टाइल किया जो कि अभी आपको दिख रहा है, अच्छा तो लग रहा था ये भी, लेकिन आ, मुझे ना वो जो बीच वाली मांग वाला हेयर स्टाइल है ना वो चाहिए था, तो अच्छा लगता ना वो बीच की मांग वाला, बिल्कुल सिंपल सोबर सा। हालांकि ये भी अच्छा लग रहा था, लेकिन फिर मैंने इसको जो है हटाया और फिर मैंने बीच की मांग वाला ही हेयर स्टाइल किया है। तो आ, अच्छा लगता है, मतलब साड़ी में ये वाला लुक मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद है। तो दोनों तरफ से जो है ना पिन से इसको मैंने ऐसे टक कर लिया है ताकि बाल बिल्कुल भी फेस पर ना आए। और देखिए हेयर स्टाइल बस हल्का सा जूड़ा बनाया, तो ये जूड़ा तो मैं हमेशा ही बनाती हूँ, बिल्कुल रफ सा जो है जूड़ा बन जाता है। और जूड़ा वूड़ा बनाने के बाद बस जूड़े को थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे। तो यहाँ पर मेरी जो हेल्प है वो वंशु करवा रही थी। वंशिका को बड़ा शौक़ रहता है, होता ही है ना बच्चों को, मम्मी मेकअप कर रही है तो मम्मी के सामने आ जाना। फाइनली जो है मेरा हेयर स्टाइल बनके बिल्कुल तैयार है।
फाइनली बारी आती है ज्वेलरी पहनने की, तो मैं आर्टिफिशियल कुछ नहीं पहनूंगी। तो मैं अभी यहाँ पर जो है गोल्ड की ज्वेलरी डालने लगी हूँ। तो बस यहाँ पर मेरी ज्वेलरी कैसी लगी बताना ज़रूर। और आर्टिफिशियल भी अच्छी लगती है और मतलब येलो साड़ी थी ना तो मेरा मन था कि मैं गोल्ड की ज्वेलरी डालूँ। और वैसे भी हर शुभ अवसर पे कहते हैं ना गोल्ड की ज्वेलरी डालनी चाहिए। और वही गजरा तो मेरा फेवरेट पार्ट होता है, फ्रेश फूलों का गजरा ये वंशिका के पापा ज़रूर से लेकर आते हैं करवाचौथ पे, बिना बोले ले आए थे इस बार तो, वरना हर बार तो खैर मुझे बोलना पड़ता है। इस बार वो सुबह जब भगवान जी के फूल ला रहे थे ना तो वो गजरे भी उठा के ले आए थे। ये मुझे बहुत अच्छा लगता है सच में ये वाला पार्ट, और इनकी जो खुशबू आती है ना सच में मूड एकदम जो है फ्रेश हो जाता है। तो फाइनली मेरा मेकअप हो चुका है, बस लास्ट में चूड़ी चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं चूड़ियाँ चेंज कर रही हूँ और कैसी लग रही हूँ मैं, आपको मेरा मेकअप कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना। और अगर आप चाहते हो कि मैं मेकअप वीडियोस बनाऊँ तो आप प्लीज़ मुझे बताना, ठीक है। आज तक वैसे मैंने बनाए नहीं हैं और बनाए भी हैं तो बहुत कम मैंने बनाए हैं। तो फाइनली मैं हो गई हूँ अच्छे से तैयार और थोड़ा बहुत जो है ना बैक में मुझे पाउडर लगवाना था तो मैंने वंशिका को बोला कि वंशिका हल्का हल्का सा पाउडर लगा दे। वैसे भी लड़कियों को मेकअप करने का और करवाने का तो शौक़ होता ही है, तो वंशिका ने ना बिना देरी किए जो है मेरी बात भी मान ली।
तो जी फाइनली मैं हो चुकी हूँ बिल्कुल रेडी और अब मैं जा रही हूँ पूजा करने के लिए। तो इस बार मैंने अपना लुक बहुत ज़्यादा मतलब जैसे पिछले बार का था वैसा नहीं रखा है, इस बार थोड़ा सा कुछ चेंज करने की कोशिश की है और येलो कलर की साड़ी मैंने डाली है। और ये मेरी चूड़ियाँ कैसी लगी बताना ज़रूर। और जिस दिन मम्मी ऐसे तैयार हो जाती है ना तो बच्चे तो बस जो है ना पूरा दिन मम्मी को ही देखते रहते हैं। तो चलिए हम लोग पूजा कर लेते हैं पहले। वंशिका जो है मुझे कथा सुनाएगी और एक
बस यहाँ पर देखिए वंशिका आ गई है, मैं भी आ गई हूँ। मैंने सर पे जो है रेड दुपट्टा डाला है। अच्छा ये वही वाला दुपट्टा है जो सुबह मैंने सूट डाला था ना, उसी के साथ का ही दुपट्टा है। हल्का सा था तो इसीलिए जो है ना मैंने इसको ऐसे सर पे डाल लिया है। और हाथ में चावल ले लूँगी, उसके बाद मैं कथा पढ़ूँगी। माचिस की डिबिया खोल रही थी, सारी तिलियाँ नीचे गिर गई, उल्टी डिबिया खोली मैंने इस वजह से। और बस दिया जला दिया है यहाँ पर। वंशिका जब कथा सुनाती है ना तो उसको बड़ी खुशी होती है, पता नहीं क्यों, लेकिन खुश बहुत होती है वो।
नाम की स्त्री महान पति पतिव्रता थी, जो अपने पति के साथ नदी के किनारे एक गाँव में रहती थी। एक दिन उसका पति नदी में स्नान करने को गया। देवयोग से स्नान करते समय वहाँ एक मगर ने उसका पैर पकड़ लिया। तब वह मनुष्य करवा करवा करके अपनी पत्नी को चिल्लाने चिल्ला चिल्ला कर पुकारने लगा कि बेटा बहू तो अपने अपने मतलब की बात कर, कर रहे हैं। अतः उस बुढ़िया ने पड़ोसियों से पूछा तो पड़ोसियों ने कहा कि बुढ़िया तेरी थोड़ी सी ज़िंदगी है।
और पता है क्या हुआ इस बार करवाचौथ के दिन मेरी फ़र्स्ट टाइम इतनी ज़्यादा हालत ख़राब हो गई थी कि आठ बजे चाँद निकला होगा, आठ बज के दस मिनट पे सॉरी चाँद निकला था। मेरा सर दर्द के मारे फट रहा था, ऐसा लग रहा था बस बिल्कुल अब मैं बेहोश ही हो जाऊंगी। बहुत बुरा दर्द हुआ मुझे, पता नहीं क्यों। और साथ में ना मुझे वॉमिटिंग जैसा होने लग गया था, एकदम से चक्कर आ रहे थे। बड़ी मुश्किल में जो है मैं गई थी व्रत खोलने और बच्चे पार्क चले गए थे तो वो वीडियो मैं शूट नहीं कर पाई, तो बस वही वही चीज़ रह गई। बाकी यहाँ पर देखिए सुन लिए मैंने, वो जो चावल थे वो मैंने पल्लू में बांध लिए हैं साड़ी के। शाम को चांद के आने पर चढ़ेंगे और उससे पहले यहाँ सूर्य को अर्घ दिया है।
हाँ जी, तो पौने नौ बज चुके हैं और अभी अभी बस व्रत खोल लिया है, अभी आ ही रही हूँ। और वो वीडियो नहीं बन पाई क्योंकि वंशिका वेदांश दोनों पार्क गए हुए थे और मेरी आज जो हालत ख़राब हुई है ना, बहुत ही ज़्यादा मेरी हालत ख़राब हुई थी। मतलब एक मोमेंट पे तो ऐसा हो गया था कि बिल्कुल चक्कर आके ना मैं गिरने वाली हूँ, ऐसा हाल हो गया था। अभी मेरे तो सर में दर्द हो रहा है।